अच्छों, आज रग नेक्स टॉपिक, नेक्स थियोरम कांचिनियू करेंगे, हमने थियोरम नमबर टुटा करवाया था, आज रग स्टार्ट करते हैं थियोरम नमबर ट्री से, ओके, अगर कोई दो ट्रांगिल हैं, उनके कर्स्पांडिंग अंगल हैं, तो आपको यह प्रूफ करना हैं, कि यह आपका सिमलर ट्रांगिल होगा, वैसे तो यह सिमलारिटी की कंदीशन होती है, लेकिन हम लोग इसको प्रूफ भी कर सकते हैं, तो देखिए, कैसे किया गया है, given, टेकिंग टू ट्रांगिल्स, टू ट्रांगिल्स, A, B, C, and D, E, F, such that, कौन से दो ट्रांगिल्स लिए, एक A, B, C, लिया है, एक D, E, F लिया है, ठीक है, तोनों ट्रांगिल्स सिमलर, अभी नहीं प्रूफ होगा है, सिर्फ कहरे है, आंगल्स एक्वल है, वेकिन ही, क्यार रिखा हमें, एगल A is equal to आंगल D, आंगल B is equal to आंगल E, आंगल C is equals to अंगल F सिफ एंगल्स को इक्वल किया गया है यह निए प्रूफ करना है यह थो ट्रीज्ड आर पर सिमिलर्ट मेंसु ट्रांगल ABD C is similar to triangle D E F एक कंश्वक्शन की अमने शिक च्ट्रॉक्शन लिकान construction किया cut dp is equal to a b इस तरीके का dp हमने cut किया है जो हमारे a b के equal है इस a b के equal रेखे a b के equal है और dq इस तरीके से cut किया है जो a c के equal है that means dp is equal to a b and dq is equal to a c and joining joining pq right pq को join का लिया के लिया triangle a b c and triangle dp q दो triangles ले लिये गाए है a b is equal to dp by construction a c is equal to dp by construction दो triangles means यह वाला a b c and dp q ठीक है a b is equal to dp by construction a c is equal to dq by construction and angle a is equal to angle d यह गिवन है यह आमने given में दिखिया clear तब तीन चीज़े मिल गई यानि angle side angle side की property से दोनों तो आंगल के हो right इसका मतलब यह है कि b जो है p के equal होगे c जो है q के equal हो गया है that means we say that the angle b e के equal था b p के equal होगे that means p e के equal हो जाएगा same as c c is f के equal है जो given में है c q के equal that means p q और f बीक्वाल हो जाएगा यह दोनों equal होने का मतलब that means corresponding angle से equal वा इसका मतलब p q is parallel to e f look देखियो यह लिखा हमने given और c p c t से लिख सकते दोनों equal हो गया है और यह दोनों साइट्स है यह इक्वालर हो गया है यह दोनों आंगल से यह equal हो गया है बच्छों तो इसका मतलब क्या है अब देखिए जब हमारे । इस राइंगल स्कार्इब एक कि तो थुसाइड स्पयर्णरहा गहीं, तो इनले स्परमें प्रोपोश्नायटी económ princippod स्कीन श्यूम्ट कर थे पहूं सब्यासियरànे कि तीविद्लनी से मंदग कर सकते हैं याय।-क अपाउन D P supplying P clean bus with question C by using the proportionality theorem, same as a b upon d is equal to a c upon df कर दिया हमने a b देखे डीपी की पगार हमने a इसकी equal था रहने इसके a b upon a b upon में हमने a equal कर दिया यानि कि a b upon d e a b upon d e is equals to a c upon में आपका a c upon df हो गया क्योंकि जब यह दोनों साइड्स पालर ते दो को पर्पोर्शनाल्जी थेओरम से यह एक्वल हो गया है यानि कि आगुमिन की साइड्स को लिखा जा सके कि यह और यह दोनों ट्रांगल्स क्यों गया हमारे दोनों गभर्शनाल्जी और यह दोनों ट्रांगल्स क्यों गया हैं थीक हैं तो यह जो हमने प्रूफ किया है बच्चों यह वाला थिवरम का प्रूफ आप लोगों को इसे तरीके से और भी पार्ट से उनको भी करना हैं एक्जाम् अप सिस अंगिल आंगिल आंगिल सिमिलारी इस तरीकी से मन बता सकते हैं इस तरह से बताया सकता है okay now the next is if in two triangles side of one triangle is proportional to the side of the other triangle then their corresponding angles are equal and hence the two triangles are similar two triangles ऐसे हैं जो लोग जिनकी one side जिनकी sides के ratio other sides के ratio की equal है और उनकी angles भी equal हो रहे हैं then we say that the angles are equal and the both the triangles are similar this criteria is known as side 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 criteria of the two triangles that means we say that the the proportion of the side the proportion of the sides are equal then a b upon d e and a c upon d f or a c upon b c upon e f some equal हो जाता है that means we say that this is the both the triangles are similar now the next is if one angle of a triangle is equal to the one angle of the other triangle and sides including these angles are proportional to then they are then the two triangles are similar but don't know triangle scale similar this is refers to as the side angle side any side angle side criteria of the two similar triangles that means we say that the ratio of the two sides are equal then the corresponding angle are equal we say that the both the triangles are similar make it angle a is equal to angle d diagrammatic angle a is equal to angle d a v upon d e is equal to a c upon d f e both the triangles are similar we say that this is the side angle and side criteria now don't know which side angle on Chicago आइए आंगल साइड आंगल का कोई पॉइंट नहीं है क्योंकि तब दो आंगल्स इकॉल हो जाते हैं तो वो दोनों ट्राइंगल हमारे सिमिलर होगा है तो साइड का रेश्यो हो चाहिना हो लेकिन तो आगर आंगल्स हमको इकॉल मिल गए तो भी से दार बोद ये नहीं है इस प्रोपिय। चल्र talking है चल्रेنتु नहीं है चुछ बरते हैं तो इस में आंगल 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 का कॉई पॉइंट नहीं है यृत और प्रोपरटी में इस प्रपॉपर्टी को लिखे चाहना लिखे मतलब नहीं है आगे हम बड़ते हैं नेक्स्ट कि इतनी मेने झ next exercise को cover करेंगी चीक है उसके बाद की जो में एक्सराइब करवा रहे हैं वह उसके बाद की exercise को cover करेंगी that means this this theory all the theory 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 are covered exercise 6.3 and the next theorem covered नैसे की स्कुरम ने कराया था यह वाली exercise में हमने कराया है आप लोको 6.2 exercise तो यह वाल जो में अभी चारो करवाई हैं theorem 6.3 को cover करेंगी जो next theorem हम कराने चाहरे हैं वह आपकी 6.4 को cover करेंगी ओके now the next lesson the ratio of the areas of the two similar triangles are equal the square उसको squares जो होते हैं ratio corresponding sides के equal होते हैं इनके sides का जो ratio है साइट के जो ratio है वो equal अगर है साइट के साइट के एरिया के जो ratio है अगर एरिया दोनों triangles के equal हैं तो इनके corresponding sides and ratios भी क्या होंगी equal but we can get the two triangles ABC and PQR are similar such that ABC similar to PQR prove that area of triangle ABC upon area of triangle PQR is equal to AB upon PQ call square is equal to BC upon QR call square that means we say that इनके area के जो ratio है वो उनके sides के ratio okay square के equal होते हैं is AB का square AB का square upon PQ का square is equals to AC का square upon PR का square is equals to BC का square BC का square upon PQR का square हमने क्या किया है यह दोनों triangles को equal करने के proof that में लिख दिया फिर construction किया एक जो इन altitude of AM and AM and PN right M M दो two points of the on the base of BC and QR okay now now you will write children this is the area of triangle ABC is equals to half base into height or base के वालू क्या आप लेख सकते हैं BC and the height is AM same as base is QR and the height is PN right the half base into height के रिखिये BC into AM और QR into PN half of cancel out हो गया right half of cancel out हो के मैंने BC into AM upon me QR into AN PN equation number one okay now the next is तोनों triangles लिया हमने तोनों triangles लिये जब अच्छा तो एक triangle लिया A, B, M और दुसरा triangle लिया P, Q, N समझना मेरी बात को angle B is equals to angle Q Q equal है क्योंकि A, B, C को P, Q, R के similar ये बोल रहा है is that clear? क्यों triangle similar है angle M is equals to angle N Q equal है because this is 90 degree okay देखिये दिखिया हमने A, B, A angle B is equals triangle Q, angle M is equals to N Q equal है A triangle A, दोनों similar triangle से है और ये क्या है? each is 90 degree, ये 90 degree के equal है okay, now the next is, देखिये आगे का क्या कह रहा है बेटा? कि दोनों triangle जब similar हो गए हमारे तो angle angle similarity criteria से दो triangles are similar तो यानि कि दोनों triangle similar हो गए तो उनके ratio is equal होगी यानि A, M upon P, N is equals to A, B upon P, Q इसको भी देखियोंचे कि A, M upon P, N कैसे होगा? A, M upon P, N is equals to A, B upon P, Q, right होगा? यानि देखियों लिख सकते हैं, B, A, B, लिख सकते हैं लेकिन जब दो का काम हैं, दोनों का लिख दिया इकल करती हैं हमने इसके बाद लेकि क्या लिखा ये लिख गया? इसके बाद दोनों triangle के ओग हमारे similar ये given है पूरा के पूरा triangle भी बेटा given है A, B, C, P, Q, R पूरे के जब E के similar है तो A, B upon P, Q is equal to A, C upon P, R is equal to B, C upon Q, R भी लिख सकते हैं दोनों लिख दिया हमने तो इसके बाद क्या किया हमने? इस जो triangle हमने from equation number first and third first हमारी कहां थी हमारी? first हमारी theorem equation थी आपर सब इक्वेशन में देखिए first equation हमारी बनी थी area of triangle देखिए area of triangle A, B, C upon area of triangle P, Q, R is equal to B, C into A, M upon P, Q, R into P, N राइए थी? देखिए और A, M upon A, M upon P, N की जगह पे हम लोग A, B upon P, Q लिख सकते हैं AB upon P, Q दिख रिख लिख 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 हैं AB square upon P, Q स्क्वेर हो जाएगा same as, जब यह हमने AB square upon P, Q को square हो गया from equation number third AB upon P, Q का BC upon Q R लिख सकते हैं CA upon R, B लिख सकते हैं area of triangle ABC upon P, Q, R is equal to AB upon P, Q की all square is equal to BC upon QR का whole square is equals to CA upon RB का whole square. Clear? इतना clear? यानि कि यह हमारा पूरा का theorem. यानि क्या कहरेंगी जो side area है, area के ratios है, वो equal होगा, उनकी sides के square के ratio की equal होगा. This is the theorem. इस theorem का statement आप जरे गरी use कर सकते हैं आपनी questions में. exercise 6.4 इसमें cover करेगी, okay? इसकी practice कीजेगा, हम लोग exercise next time discuss करेंगे, okay? Thank you girls.